हाय फ्रेंड्स, मैं हूं दिलवार। मेरा coaching centre smart study for career में आपका स्वागत है। आज का जो दोस्तों टॉपिक है वो है डाइस। डाइस एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। आप देखे होंगे बहुत सारा Competitive exam में डाइस लेकर एक क्वेश्चन आता है और उस क्वेश्चन को ट्रेडिशनल प्रोसेस से सॉल्व करने में करने में बहुत ही टाइम लग जाता है। फ्रेंड्स, आज आप लोगों को इस वीडियो में दिखाना है डाइस से लेकर जितना भी क्वेश्चन आता है Competitive exam में उन सभी का शॉर्टकट tricks सिर्फ दो सेकंड में आप इसको सॉल्व करते हैं, कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर तीनों डाइस ले लिया। मेनली Competitive exam में ये तीनों में से किसी एक डाइस आता है। तो यहाँ पर देखिए, ये पहले नंबर वाला डाइस है, ये सेकंड नंबर वाला डाइस, ये थर्ड नंबर वाला डाइस। इन तीनों का ही शॉर्टकट ट्रिक है जो आप देखने के लिए वीडियो के लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। डाइस का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको पहले ही जो जानना पड़ेगा वो है कि डाइस होते कितने प्रकार के। मेनली डाइस टू प्रकार के होते हैं, एक हो गया स्टैंडर्ड डाइस और सेकंड जनरल डाइस। तो दोस्तों ये आपको पहले किसी भी डाइस को देखकर ये पहले फाइंड करना है कि वो स्टैंडर्ड डाइस है या जनरल डाइस है। दोनों का मेथड बिल्कुल अलग है। तो स्टैंडर्ड डाइस क्या है वो पहले देख लेते हैं। चलिए, स्टैंडर्ड डाइस ये है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर किसी भी दो नंबर को जोड़ के सेवन होना चाहिए। आ, किसी भी आ, एक आ, दो नंबर को यहाँ पर देख सकते हैं आप, one plus five is equal to six, seven नहीं है। Four plus five is equal to eight, seven नहीं है। Four plus one is equal to, four plus one is equal to ये भी सेवन नहीं है। यहाँ पर दोस्तों six plus one is equal to seven, यहाँ पर देख सकते हैं आप six plus one is equal to seven, three plus six equal to seven नहीं है, three plus one is equal to seven नहीं है। इन दोनों में, दोनों कंक्लूजन में आपको एक क्वेश्चन है कि ऑपोजिट नंबर ऑफ आपको फोर निकालना है। मान लीजिए ऑपोजिट नंबर ऑफ फोर, फोर का ऑपोजिट क्या है यही आपको निकालना है। तो दोस्तों अगर इन दोनों में से या तीसरा कोई भी दे देगा तो तीनों में से या दोनों में से किसी भी दो नंबर को जोड़ के एक डाइस में अलग अलग डाइस में दो नंबर को जोड़ के सेवन हो जाएगा तो आपको आपका जो डाइस हो जाएगा वो हो जाएगा स्टैंडर्ड डाइस। यही स्टैंडर्ड डाइस का रूल्स है। अब दोस्तों आंसर कैसे निकलते हैं ये देख लेते हैं। तो बहुत ही शॉर्टकट आसान tricks है। यहाँ पर फोर का ओपोजिट कौन है यही निकालना है। फोर का ओपोजिट में कौन है, तो यहाँ पर आप सेवन में से फोर को माइनस कीजिए, आपका हो जाएगा थ्री। तो थ्री आपका आंसर हो जाएगा। फोर को फोर का अपोजिट में थ्री है, तो ये हो जाएगा आपका आंसर। अगर यहाँ पर पूछ लिया होता कि मान लीजिए फाइव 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 का अपोजिट में क्या है, तो seven minus minus five is equal to two, two हो जाएगा आपका आंसर। अगर मान लीजिए आप यहाँ पर थ्री का थ्री का ऑपोजिट कितना होगा, तो थ्री का अपोजिट आपका मान लीजिए यहाँ पर थ्री है, तो seven minus three is equal to four. यहाँ पर देख सकते हैं फोर का अपोजिट थ्री है, थ्री का अपोजिट फोर है। और भी सिक्स का अपोजिट कितना होगा, seven minus six is equal to one हो जाएगा। मान लीजिए अब वन का अपोजिट कितना आएगा, seven minus one is equal to six, one का अपोजिट वन का अपोजिट जो सिक्स आएगा। चलिए और एक एग्जांपल ले लेते हैं स्टैंडर्ड डाइस का, स्टैंडर्ड का दिखा देते हैं आपको। यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर और एक एग्जांपल ले लिया। एग्जांपल यहाँ पर देख सकते हैं आप जो स्टैंडर्ड डाइस का रूल्स है वो मैच करता है कि नहीं। यहाँ पर देखिए three plus one is equal to आपका फोर, तो ये नहीं होगा। Five plus one is equal to six, ये नहीं होगा। Five plus three is equal to eight, नहीं होगा। यहाँ पर देखिए four plus two is equal to six, six plus two is equal to आपका हो जाएगा एट। सॉरी दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा गलत हो गया, यहाँ पर सिक्स नहीं होगा, यहाँ पर जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं four plus three is equal to seven, तो आपका स्टैंडर्ड डाइस के अंदर चला आएगा। तो इसका जो अब क्वेश्चन में क्या कहा है कि ऑपोजिट ऑफ फाइव, फाइव का ऑपोजिट निकालना है। तो फाइव का ऑपोजिट निकालने के लिए सेवन से फाइव माइनस कर दीजिए, कितना हो जाएगा टू, तो टू आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरह आपका मान लीजिए थ्री का ऑपोजिट कितना होगा, तो seven minus three is equal to four, तो फोर हो जाएगा आपका थ्री का ऑपोजिट। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए जो सिक्स लिया था गलती से वही सिक्स ले लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर जो मान लीजिए यहाँ पर फोर है, यहाँ पर या फिर यहाँ पर मान लीजिए दोस्तों कि यहाँ पर सिक्स है, तो six plus one is equal to seven, तो स्टैंड स्टैंडर्ड डाइस के अंदर आ जाएगा। तो इसी ट्रिक से आपका फाइव का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका टू, थ्री का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका फोर। तो ये हो गया आपका स्टैंडर्ड डाइस का फॉर्मूला। अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट जो डाइस है वो है जनरल डाइस। जनरल डाइस का रूल्स थोड़ा सा अलग है, तो इसको दोस्तों स्टैंडर्ड डाइस ए वाला मिटा देते हैं। ये वाला मिटाएंगे तो यहाँ पर सॉल्व करके आपको दिखाएंगे कि जनरल डाइस का यहाँ पर सॉल्व करके दिखाएंगे। तो चलिए देखते हैं जनरल डाइस का पहला रूल्स क्या है। जनरल डाइस का रूल्स ये है कि दोस्तों वहाँ पर दोनों जोड़ के सेवन हुआ था, यहाँ पर सेवन नहीं होगा। यहाँ पर देखिए three plus six is equal to nine, three plus two is equal to five, six plus two is equal to eight, three plus two is equal to five, two plus one is equal to three, three plus one is equal to four. यहाँ पर किसी भी नंबर दो नंबर को जोड़ के सेवन नहीं हो रहा है, तो ये आपका जनरल डाइस के अंदर आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर बहुत ही शॉर्टकट tricks हैं। यहाँ पर देखिए दोनों कंक्लूजन में पहले क्वेश्चन पूछ लेते हैं। क्वेश्चन है आपका opposite of six, of six, six का ऑपोजिट कितना है यही आपको निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों में से देखिए कॉमन कितना है, यहाँ पर देख सकते हैं कॉमन टू है, तो पहले वाला डाइस का लिख लेते हैं कॉमन टू है। उसके बाद क्लॉकवाइज पोजीशन में इसको घुमाइए और लिखिए, टू के बाद आपका हो जाएगा सिक्स, क्लॉकवाइज में सिक्स लिख लीजिए यहाँ पर। उसके बाद सिक्स के बाद इसको भी क्लॉकवाइज में आपका आ जाएगा थ्री, तो यहाँ पर थ्री लिख लीजिए। अब सेकेंड बॉक्स में जाइए, सेकेंड डाइस में यहाँ पर क्या बोला, यहाँ पर कॉमन है टू, तो टू के नीचे टू लिख दीजिए। अब दोस्तों क्लॉकवाइज हमेशा लेना है, तो सिक्स के नीचे क्या हो जाएगा, क्लॉकवाइज टू के बाद आपका हो जाएगा वन, तो सिक्स के नीचे आपका हो जाएगा वन। इसी तरह वन के बाद, वन के बाद आपका क्लॉकवाइज आपका हो जाएगा थ्री, तो यहाँ पर थ्री।
अब दोस्तों देख सकते हैं टू का टू मिल गया, थ्री का थ्री मिल गया। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स और वन और वन दोनों एक साथ आ गए, तो सिक्स का ऑपोजिट हो जाएगा आपका वन और वन का ऑपोजिट हो जाएगा आपका सिक्स। यहाँ पर थ्री का ऑपोजिट नहीं निकल पाया, उतना कंक्लूजन नहीं दिया और क्वेश्चन में भी नहीं है। चलिए जनरल डाइस का और एक क्वेश्चन ले लेते हैं। चलिए इसको मिटा देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जनरल डाइस का और एक क्वेश्चन ले लिया। यहाँ पर आप देखिए किसी भी नंबर को जोड़ के आपको सेवन नहीं मिलेगा। Five one three one three five four two four six six two, किसी भी नंबर को दोनों नंबर को जोड़ के आपको सेवन नहीं मिलेगा, तो ये आपका जनरल डाइस के अंदर पड़ जाएगा। तो जनरल डाइस का रूल्स आपको पहले दिखाते हैं और एक बार दिखा देते हैं। चलिए सॉरी दोस्तों यहाँ पर गलत ले लिया। यहाँ पर जो होगा वो आपका one one six, sorry one नहीं होगा। यहाँ पर यहाँ पर जो होगा आपका वो हो जाएगा, होगा आपका थ्री। तो यहाँ पर देखिए three six nine three two five six two eight, यहाँ पर कोई भी दो नंबर जोड़ के सेवन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए थ्री यहाँ पर कॉमन है, थ्री यहाँ पर कॉमन है, तो पहले थ्री लिख लेते हैं। उसके बाद क्लॉकवाइज थ्री के बाद आपका हो जाएगा फाइव, उसके बाद फाइव का क्लॉकवाइज हो जाएगा वन। अब इसमें ले लीजिए सेकंड वाला डाइस में, थ्री के बाद आपका क्लॉकवाइज में आ जाएगा आपका सिक्स, थ्री के बाद आपका आ जाएगा सिक्स, सिक्स के बाद आपका आ जाएगा टू, टू लिख लीजिए। अब यहाँ पर दोस्तों फाइव का जो अपोजिट है वो सिक्स है और वन का अपोजिट टू है, या टू का अपोजिट वन है, सिक्स का अपोजिट फाइव है। अब दोस्तों थ्री का अपोजिट क्या है, यहाँ पर दोस्तों देखिए यहाँ पर वन टू थ्री है, फाइव है, सिक्स है, फोर नंबर नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों थ्री का जो अपोजिट हो जाएगा वो हो जाएगा फोर, तो फोर का अपोजिट थ्री, थ्री का अपोजिट फोर हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका आंसर। अगर किसी भी पर मान लीजिए आपका सिक्स का अपोजिट, अपोजिट ऑफ सिक्स लिख दिया, कितना होगा, तो फाइव आपका आंसर होगा। चलिए जनरल डाइस डाइस का और एक क्वेश्चन ले लेते हैं, तो इसको मिटा देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर चारों डाइस ले लीजिए, ले लिए। तो यहाँ पर आपको पहले देखना पड़ेगा ये जनरल डाइस है या स्टैंडर्ड डाइस है। तो यहाँ पर प्लस करके देख लीजिए, three plus six, six plus two, three plus two, इन सभी को आप जोड़ जोड़ेंगे, फाइव प्लस फोर ये तो नहीं होगा, फाइव प्लस वन सेवन नहीं है, फोर प्लस वन सेवन नहीं है, किसी भी नंबर का आपको जोड़ के सेवन नहीं आ रहा है, तो रूल्स वही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर चार आ, ये है। तो आपको पहले देखना पड़ेगा कि क्वेश्चन क्या दिया है। क्वेश्चन है ऑपोजिट ऑफ सिक्स, सिक्स का ऑपोजिट कितना है। तो दोस्तों पहले वाला जो यहाँ पर देख सकते हैं ये सिक्स है, इसके अंदर और किसी के अंदर सिक्स नहीं है, तो इसको मस्ट रखना पड़ेगा। तो अब इसका कॉमन किसी और से कॉमन देख लीजिए। यहाँ पर देखिए टू कॉमन है, यहाँ पर टू कॉमन है, यहाँ पर थ्री कॉमन है, थ्री कॉमन है। इसको आप लिख सकते हैं। ये और भी आप लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए टू कॉमन है, थ्री कॉमन है, टू कॉमन है, थ्री कॉमन है। चलिए इसको ही ले लेते हैं। पहले वाला जो है टू, टू कॉमन ले लेते हैं और आपका हो जाएगा टू कॉमन। उसके बाद क्लॉकवाइज में आपका हो जाएगा सिक्स, उसके बाद हो जाएगा आपका थ्री। अब दोस्तों मान लीजिए यहाँ से ले लीजिए, यहाँ से, तो आपका कितना हो जाएगा, पहले टू ले लिया, उसके बाद क्लॉकवाइज में आपका हो जाएगा वन, उसके बाद क्लॉकवाइज में थ्री। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्स और वन है, तो अपोजिट ऑफ सिक्स, यहाँ पर सिक्स का अपोजिट वन हो जाएगा, तो वन आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कलर लेके जो डाइस का एक क्वेश्चन आता है उसको सॉल्व करके दिखाएंगे। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन ले लिया। इस क्वेश्चन में पूछा है कि ऑपोजिट ऑफ ग्रीन, ग्रीन का ऑपोजिट में क्या है। यहाँ पर देखिए ग्रीन है, यहाँ पर ग्रीन है, ग्रीन का ऑपोजिट में क्या है। ये दोस्तों अगर कलर का क्वेश्चन आ गया किसी भी Competitive exam में तो इसको आप आग बंद करके जनरल डाइस के अंदर इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए कॉमन, पहले आपको कॉमन देखना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए येलो कॉमन है, यहाँ पर देखिए येलो कॉमन है, तो पहले येलो कॉमन ले लेते हैं, येलो कॉमन लेते हैं। उसके बाद आपका क्या आ जाएगा, येलो के बाद फर्स्ट डाइस में आपका आ जाएगा, क्लॉकवाइज में ये घूम जाएगा तो आपका आ जाएगा रेड। उसके बाद रेड के बाद आपका आ जाएगा पिंक, इसी में साइड में पिंक लिख लीजिए। अब दोस्तों थर्ड डाइस में इसको देखिए येलो, येलो के नीचे येलो लिख लीजिए। उसके बाद येलो के बाद क्या आ जाएगा, रेड, तो यहाँ पर रेड लिख लीजिए, रेड के नीचे रेड ही आ गया। और एक दोस्तों ये रेड के साइड में कितना है, क्लॉकवाइज में ग्रीन है, यहाँ पर ग्रीन लिख लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि येलो येलो तो सेम हो गया और रेड रेड सेम हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रीन का ऑपोजिट में पिंक हो जाएगा और पिंक का ऑपोजिट में ग्रीन हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है कि दोस्तों कि ग्रीन का ऑपोजिट में क्या है, तो ग्रीन का ऑपोजिट में पिंक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। और एक क्वेश्चन आपको नहीं बताए, वो भी वो भी वो क्वेश्चन भी देख लीजिए। फ्रेंड्स यहाँ पर इस टाइप क्वेश्चन बॉक्स का इस टाइप डाइस का आंसर आपको नहीं दिखा है, तो चलिए ये वाला भी देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर थ्री प्लस फोर ये, ये दोनों जोड़ के आपका सेवन हो सकता है। सेवन, ये three plus four is equal to seven, तो ये आपका आ जाएगा स्टैंडर्ड डाइस के अंदर। ये भी देख सकते हैं दोस्तों, three plus four is equal to seven, तो ये आपका हो जाएगा स्टैंडर्ड डाइस के अंदर। तो इसका क्वेश्चन जो है, एक क्वेश्चन है कि टू का ऑपोजिट में क्या है, ऑपोजिट ऑफ टू, टू का ऑपोजिट में क्या है। तो चलिए दोस्तों, अब दोस्तों इसका बहुत जो आपको दिखाए थे उसी तरह सॉल्व होगा। देखिए आपको सेवन माइनस टू कर दीजिए, ये स्टैंडर्ड डाइस है, तो seven minus two is equal to हो जाएगा आपका फाइव, तो ये हो जाएगा आपका आंसर। मान लीजिए यहाँ पर थ्री का थ्री का ऑपोजिट में कितना होगा, तो सेवन से थ्री माइनस कर दीजिए, हो जाएगा आपका फोर, तो फोर आपका आंसर हो जाएगा। अगर यही क्वेश्चन में दोस्तों अगर मान ले लीजिए कि ये वाला नहीं है, ये दोनों में से यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर वन है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं four plus two, six plus two, किसी भी नंबर को जोड़ के आपको सेवन नहीं मिलेगा, तो ये जनरल प्रोसेस के अंदर चलाएगा। तो जनरल प्रोसेस में क्या आता है, पहले कॉमन देखना पड़ता है। पहले कॉमन यहाँ पर इसमें टू है, इसमें टू है, तो टू कॉमन है। उसके बाद टू के बाद आपका हो जाएगा क्लॉकवाइज में सिक्स, उसके बाद सिक्स के बाद आपका हो जाएगा फोर, यहाँ पर टू के बाद आपका हो जाएगा वन, उसके बाद हो जाएगा आपका थ्री। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्स का अपोजिट वन, फोर का अपोजिट थ्री, टू का अपोजिट क्या होगा, ऑपोजिट ऑफ टू। तो यहाँ पर देखिए वन है, टू है, थ्री, फोर, यहाँ पर देखिए किसी भी नंबर फाइव नहीं है, तो यहाँ पर टू का अपोजिट जो हो जाएगा वो हो जाएगा फाइव। यहाँ पर टू का अपोजिट आपका फाइव, ये आंसर हो जाएगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए, और लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर दोस्तों आप मेरे Smart Study for Career का सब्सक्राइबर नहीं है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए।